तो गाइस अगर हम समझें भावनात्मक समझ किसे कहते हैं ethics में, तो देखिए ये होती है स्वयं की भावनाओं को पहचानना और दूसरे की भावनाओं को समझना, फिर इस ज्ञान का उपयोग समझदार तरीके से निर्णयन व कार्य की दिशा में करने को आप कहते हैं इमोशनल इंटेलिजेंसी, यानी कि भावनात्मक समझ। ठीक है, अब ये आईक्यू से डिफरेंट होता है। एक पर्सन जिसका आईक्यू बहुत अच्छा हो, स्मार्ट हो, वो ज़रूरी नहीं है कि अपनी लाइफ में सक्सेस हो पाए, अपने आसपास के लोगों के साथ में संबंध अच्छे से रख पाए। तो वहाँ पे आपके काम आती है भावनात्मक समझ। और इसके चार जो पहलू हैं वो हम यहाँ पे देखें तो ये पहलू हैं कुछ इसके। स्वयं जागरूकता होती है, संबंध प्रबंधन होता है, आत्म प्रबंधन होता है और आत्म प्रेरणा होती है। ठीक है, और एक होती है आपकी सामाजिक जागरूकता। तो देखिए सामाजिक जागरूकता होती है कि एक पर्सन दूसरे की परेशानी को अपनी जैसी समझता है, तो उसे आप बोलते हैं सामाजिक जागरूकता। जो दूसरे की परेशानी को खुद जैसे महसूस करके उसे ट्राई कर सॉल्व आउट करने की ट्राई करता है। ठीक है, आत्म प्रेरणा होती है खुद को मोटिवेट रखने की कैपेबिलिटी। कई पर्सन्स होते हैं जस्ट जो अपने को खुद मोटिवेट रखते हैं। आप कुछ समय के लिए मोटिवेशनल वीडियोस देख के मोटिवेट हो सकते हैं, लेकिन लाइफ में परमानेंट मोटिवेट होने के लिए अपनी तरफ से मोटिवेट आपको होना पड़ेगा। और ये जो सेल्फ मोटिवेटेड पर्सन होते हैं, इनकी भावनात्मक समझ बहुत उच्च होती है और इस तरह के पर्सन हर तरह की विपद यानी कि प्रतिकूल परिस्थितियों में भी हर चीज़ को वो पॉजिटिव वे से लेते हुए कंप्लीट करते हैं। ठीक है, चाहे वो कार्य हो, चाहे वो उनकी पर्सनल लाइफ हो, तो जितना भी प्रतिकूल परिस्थितियाँ आती हैं तो वहाँ पे ये कैसे रहते हैं, अड़िग रहते हैं, खुद को मोटिवेट रखते हैं कि that we will get through from it. Okay, एक होता है आत्म प्रबंधन। तो यहाँ पे एक कैसा प्रबंध करके रखते हैं, खुद को अच्छी तरह से मैनेजमेंट करके रखते हैं। ठीक है, चाहे वो वर्क प्लेस पे हो, चाहे वो उनकी पर्सनल लाइफ में हो। ठीक है, वो एक मैनेजमेंट रखते हैं खुद को, न ज़्यादा अति न ज़्यादा लो। ठीक है, दोनों चीज़ों में मैनेजमेंट रखते हैं। एक होता है संबंध प्रबंधन। संबंधों का प्रबंधन बहुत अच्छे से करते हैं, चाहे वर्क प्लेस हो। अगर एक मिल का मालिक अपने मजदूरों के साथ में संबंधों को अच्छे नहीं रखेगा तो उसकी मिल वहाँ पे वो चला नहीं पाएगा। ठीक है, अगर मान लीजिए वहाँ पे मजदूर के यूनियन वाले वहाँ पे हड़ताल करते हैं, तो अगर उसका संबंध प्रबंधन क्षमता अच्छी नहीं होगी तो वह उस हड़ताल से बाहर नहीं आ पाएगा। तो यहाँ पे उसकी भावनात्मक समझ ही काम आएगी। तो लाइफ में आईक्यू से ज़्यादा आपको ज़रूरत पड़ेगी भावनात्मक समझ की, और उच्च भावनात्मक समझ वाले पर्सन लाइफ में सक्सेस होते हैं। स्वयं जागरूकता, ऐसे पर्सन, उच्च भावनात्मक समझ वाले पर्सन खुद खुद जागरूक होते हैं, वो अच्छा और बुरे को बहुत अच्छे से समझते हैं, उनकी निर्णायक क्षमता बहुत सटीक होती है, ठीक है, और वो जानते हैं बहुत दूरदर्शी वे में कि किस चीज़ का आ, क्या इफेक्ट होने वाला है, ठीक है। उनकी निर्णायक क्षमता अच्छी होती है। अगर वो निर्णय लेके अगर उनका उनके अगेंस्ट कोई भी कार्य होता है तो भी वो वहाँ से कुछ सीखने की ट्राई करते हैं कि अगली बार ये ऐसा नहीं हो, तो लाइफ में वो मोटिवेट होते हुए हर प्रकार की विपदा को वो समझते हैं और उन्हें हल करने की ट्राई करते हैं। ये होती है भावनात्मक समझ और इसके पहलू। धन्यवाद।